हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? मैं बिल्कुल ठीक हूँ, उम्मीद करती हूँ आप भी मज़े में होंगे। दोस्तों, आज मैं आपके साथ momos wali chutney की रेसिपी शेयर कर रही हूँ। ये बेहद ही आसान रेसिपी है और इसे हम मोमोज़ के साथ तो खा ही सकते हैं, एज अ स्नैक सॉस भी हम इसे खा सकते हैं। तो चलिए इस बेहद सी बेहद आसान सी रेसिपी को बनाना शुरू करते हैं। तो चलिए
चलिए बनाना शुरू करते हैं मोमोज़ के लिए चटनी। इसके लिए हमें चाहिए सूखी लाल मिर्चें। आप या तो कश्मीरी इस तरह से जो मिलती है लाल मिर्चें लें तो बढ़िया रहेगा, नहीं तो आप जो सूखी लाल मिर्चें नॉर्मली मिलती हैं आप उसे इस्तेमाल करें, वो थोड़ी ज़्यादा तीखी होती हैं। उन्हें आप दो से तीन घंटे तक भिगो लें थोड़े से गुनगुने पानी में, और कहीं-कहीं से आप चीरा लगा लें ताकि वो अच्छे से भीग जाएं और इनकी जो हेड्स होते हैं वो काट लें। अब हमें चाहिए होगा लहसुन। लहसुन हमें चाहिए होगा आधा कप के करीब या दो बड़े टेबल स्पून, और साथ में थोड़ा छोटा टुकड़ा अदरक का, इतना छोटा टुकड़ा सही रहेगा। और साथ में हमें तेल चाहिए होगा दो से तीन टेबल स्पून और टोमेटो केचप, साथ में हमें चाहिए होगा विनेगर और नमक। इस चटनी को चलिए बनाना शुरू करते हैं। पहले हम लहसुन को अदरक को पीस लेते हैं। तो देखिए मैंने लहसुन और अदरक को बहुत बारीक पीस लिया है। थोड़े से पानी को डालें आप मिक्सी में और लहसुन अदरक को पीस लें। अब इसी मिक्सी के जार में मैं लाल मिर्च पीसूंगी जो भीगी हुई है खूब अच्छे से। अगर आप कश्मीरी मिर्चें इस्तेमाल करिए तो आप इन्हें साबुत ऐसे ही पीस लें बीज के साथ। अगर आप बारीक इस्तेमाल करिए तो कुछ मिर्चों के आप बीज निकाल लें। तो चलिए हम मिर्च भी पीस लेते हैं जो खूब अच्छे से भीगी हुई हैं। इसमें मैं पानी के साथ नहीं बल्कि सिरके के साथ पीस रही हूँ। वाइट विनेगर लें, दो से तीन टेबल स्पून उसे जार में डालें और मिक्सी में पीस लें। आप अगर तीखी मिर्चें बारीक वाले इस्तेमाल कर रही हैं तो वो भी ऐसे ही स्वाद बनेगी, बस वो थोड़ी ज़्यादा तीखी होगी। देखिए मिर्चों का बारीक पेस्ट भी तैयार है और लहसुन अदरक का पेस्ट भी। तो चलिए पैन में हम तेल डालते हैं। मैं तीन टेबल स्पून तेल में बना रही हूँ क्योंकि ये चटनी अगर हम ज़्यादा तेल में बनाएंगे तो ज़्यादा दिन तक चलेगी। मैंने पैन में लिया है तीन टेबल स्पून ऑयल, आप इसे कम तेल में भी बना सकती हैं। तो और इसमें मैंने लहसुन और अदरक का पेस्ट डाल दिया है। आप इसे दो मिनट चलाएं, ज़्यादा नहीं, हमने ब्राउन नहीं करना है, बस आप इसे दो मिनट तक चलाएं। तो देखिए लहसुन अच्छे से पक गया है, दो मिनट से मैं इसे चला रही हूँ। अब मैं इसमें लाल मिर्च का पेस्ट पीस, पिसा हुआ पेस्ट मैं इसमें ऐड करूँगी और इसे भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो देखिए चटनी बहुत अच्छे से स्टार्ट हो गई है पकनी और मैं इसमें नमक ऐड कर रही हूँ। मैं इसमें दो टीस्पून नमक ऐड करूँगी। आप अच्छे से चलाएं। चटनी को आप मीडियम फ्लेम पर कुक करें, बहुत तेज़ फ्लेम पर ना पकाएं। और अब मैं इसमें ऐड करूँगी टमाटो केचप जो सारे फ्लेवर्स को बैलेंस करेगी। मिर्च को बहुत तीखी होती है तो इसमें आप थोड़ी सी टमाटो केचप ऐड करेंगी तो फ्लेवर्स अच्छे आएंगे। तो आप इसमें एक से डेढ़ टेबल स्पून चटनी यानी टमाटो सॉस ऐड कर सकती हैं। तो चलिए इसे भी ऐड कर देते हैं और अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। तो इससे कलर भी बहुत खूबसूरत आएगा।
तो देखिए momos wali chutney बनकर बिल्कुल तैयार हो गई है। आप इसे बस चार से पाँच मिनट चलाएं, इसे ज़्यादा ना कुक करें। अगर आप चाहें तो थोड़ा पानी ऐड करके इसे थोड़ी सी नरम भी कर सकती हैं। तो इसे आप चख के देखिए, अगर आपको बहुत तीखी लग रही है तो आप इसमें एक से दो टीस्पून चीनी ऐड करें। ये ऑप्शनल है। अगर आपको बहुत तीखी पसंद है तो आप चीनी ना ऐड करें। तो लीजिए दोस्तों, तैयार है आपके लिए बड़ी टेम्पटिंग, बड़ी टेस्टी momos wali chutney. तो लीजिए मैं गैस को भी बंद कर देती हूँ और इसे करती हूँ सर्व मोमोज़ के साथ। तो लीजिए दोस्तों, तैयार हो गई है बड़ी टेस्टी, बड़ी टेम्पटिंग momos wali chutney. ये बेहद ही आसान है दोस्तों, बस सूखी लाल मिर्चें आप पीसनी और ये चटनी बनके तैयार है। तो दोस्तों इस चटनी को मैंने तो सर्व कर दिया मोमोज़ के साथ। इस उम्मीद के साथ ही आपको रेसिपी पसंद आएगी। मैं फिर आपसे मिलूंगी नई रेसिपी के साथ। तब तक अपना ख्याल रखें, सेहतमंद रहें और मेरा चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करें, Cook with Monika.